सो हेलो एवरीवन, बच्चों क्या हाल है? होपफुली सब ठीक होंगे और अपने अभ्यास में लगे होंगे। कहने का मतलब क्या है, आपकी HCS 2024 का जो प्रीलिम्स है आने वाला, उसकी तैयारी में आप अच्छे से लगे होंगे। क्लियर? देखिए अब HCS का पेपर तो डे बाय डे पास आ रहा है, है ना, और तैयारी भी अच्छे से करनी है। तो इसीलिए abhimanu IAS जो कि नंबर वन है, क्यों? क्योंकि 41 प्लस सिलेक्शन थी 2021 में और 27 से ज़्यादा सिलेक्शन थी ऑलमोस्ट आपकी 22 में। तो ये सबूत है काफ़ी इतना कि why we are number one. Clear? देखिए अब HCS prelims fast track batch है बेटा आपका, ये आपका लाइव बैच है और ये ऑफर है जिसका प्राइस है कितना, 35,000, और ये सिर्फ थोड़े टाइम के लिए ही है। ठीक है, ये क्या है, ये आपका 75 डेज कोर्स है, ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों है। मतलब कोई क्लास मिस भी हो जाए तो आप उसको रिकॉर्डेड तौर पे देख पाओगे घर बैठ के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप ऑफलाइन आ सकते हैं तो मोस्ट welcome है, यहाँ भी आके लगा सकते हो। ऑनलाइन लगानी है तो भाई घर से भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, <coughs> देखो इसके अंदर क्या है, ये तो मैं बता दूँ सिलेक्शन आपको। अब आपके पास क्या फास्ट ट्रैक बेसिस क्या क्या मिल रहा है इसमें आपको, देखो अगर ऑफलाइन क्लास लेनी हो बेटा वो मिल रही है, आप ऑनलाइन क्लासेस लेनी हो आपको वो मिल रही है, आपको CSAT की क्लासेस मिल रही हैं इसमें, आपको पीडीएफ नोट्स मिल रहे हैं इसमें, आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है इसमें, और इसमें क्या मिल रहा है, mentorship. Online offline batches are available. Clear? तो सिलेक्शन 41 और 27 प्लस देखने के बाद मुझे नहीं लगता कुछ और ज़्यादा बोलने की जरूरत है। क्लियर? तो please like share and subscribe. इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और प्लीज़ अगर HCS बनना है तो 75 डेज का प्रीलिम्स का कोर्स जरूर लीजिए। क्लियर? चलिए बेटा, आज का हमारा टॉपिक है हमारा नंबर सिस्टम, जो कि बहुत ही एडवांस लेवल के कुछ क्वेश्चंस आए हैं आपको पिछले सालों में। तो आज उसी लेवल के कुछ क्वेश्चंस को आज हम ट्राई करेंगे और देखेंगे कि अच्छे लेवल से उसे हम कैसे जल्दी से उसे सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। <coughs> चलिए भाई देखो, बहुत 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 जबरदस्त क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। ये आपके 2022 का क्वेश्चन है बेसिकली, ये आपके 2022 का प्रीलिम्स का क्वेश्चन है HCS के। A car has a 4 digit number such that none of its digit is zero. इसका मतलब कोई कार है जिसका एक चार डिजिट का नंबर है। मैं बोलता हूँ ये ए हो गया, ये बी हो गया, <coughs> ये सी और ये डी। ठीक है, फिर क्या बोला जा रहा है, और इसमें से कोई भी नंबर जीरो नहीं है, यानी ए बी सी डी, भाई कोई भी is equal to zero नहीं है। Clear? If you remove second और fourth digit, resultant three digit number is a perfect square. इस लाइन को ध्यान से पढ़ो। If you remove second number, second और फोर्थ नंबर, इसका मतलब क्या रहा है, या तो आप सेकंड नंबर को कर दो रिमूव, यानी ए सी डी को ले लो, या फोर्थ नंबर को रिमूव कर दो, या क्या ले लो आप ए बी सी, ये दोनों के दोनों क्या है एक परफेक्ट स्क्वायर, यानी थ्री डिजिट का एक नंबर जो एक परफेक्ट स्क्वायर वैल्यूज है। क्लियर? तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर कौन सा हो सकता है आपके पास? देखो वन टू वन हो सकता है, वन सिक्सटी नाइन हो सकता है, क्लियर हो सकता है, वन नाइनटी सिक्स भी हो सकता है। क्लियर? अब आपको जब दिखेगा तो यहां पे आपको डबल डबल दिख रहा है। अब इसका जरा देखो जरा क्या महत्व निकलता है। देखो if you remove first digit, resultant three digit number is a palindrome. अब देखो ये क्या चीज होती है, अब इसको समझो ये क्या चीज होती है ध्यान से, क्योंकि इसके बिना क्वेश्चन नहीं होगा अपना। हाँ जी, इसका मतलब क्या है? <coughs> इसका मतलब है कि कोई ऐसा नंबर जो इंटरचेंज करने पे ना, मतलब उसे आगे से लिखो या पीछे से स्टार्ट करो सेम होता है। जैसे मैं बात करूं ए बी ए, इसका मतलब क्या हो गया भाई? <coughs> उसने क्या बोला, if you remove the first digit, इसका मतलब अगर आपने ए बी को कर दिया तो बी सी डी आपका क्या है, पैलिंड्रोम, यानी B is equal to D आ गया आपका, मतलब बी और डी मेरा बराबर है। अब वो नंबर क्या हो सकता है, देखो अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो कैसे लिखूंगा, ध्यान से देखो। इसका मतलब देखो पहले ए सी डी और ए बी सी को देखो। देखो ए सी डी, अगर पहले मैंने क्या किया, पहले मैंने बी को हटाया, मतलब ए सी डी एक परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है। इसको आप लिखोगे ना तो आपको पता चलेगा, मतलब ये क्या हो सकता है, वन हो सकता है, सिक्स हो सकता है, नाइन हो सकता है। अब आगे बढ़ो स्टेटमेंट को, no digit in the number is repeated more than twice, मतलब ये तो पता ही चल रहा है, अगर ये नए भी लिखेंगे जब भी पता चल रहा है भैया इससे कि आपके पास क्या है कि एक नंबर दो बार है आपके पास डेफिनेटली, क्योंकि आगे से लिखो या पीछे से <coughs> वो नंबर सेम जब ही रहेगा जब आपके पास एक डिजिट रिपीट होगा। क्लियर? अगर मैंने एसीडी को लिखा तो इसका मतलब क्या आ गया, ए कितना आ गया वन, बी का पता नहीं, सी कितना आ गया सिक्स और ए नाइन आ गया। अगर मैं यहां पे नाइन लिखूं तो, अगर मैं यहां पे नाइन लिखूं तो चलेगा मेरा नंबर? क्या वन नाइन सिक्स नाइन वो नंबर हो सकता है? सोच के देखिए। देखो एक चीज और हो सकती है, अगर मैंने वन सिक्स नाइन बोला तो वन नाइन सिक्स से कुछ बन सकता है। ये तो मैंने इसको लिया, अगर मैं इसको लूं, अगर मैं बोलूं इसको ए इसको सी, इसको डी, मतलब ए कितना वन, बी का पता नहीं, सी कितना नाइन और डी सिक्स। तो क्या वन सिक्स नाइन सिक्स ये मेरा नंबर हो सकता है? तो दो नंबर मेरे पास मोटे मोटे यहाँ पे बन गए, तीसरे नंबर की तो कोई गुंजाइश नहीं है। <clears throat> अब वो क्या करें, what is the remainder left when square of car number is divided by five. इसका मतलब मेरे पास दो नंबर बने भाई, एक नंबर ये, एक नंबर ये, ठीक है। अब मुद्दे की आती है बात कि स्क्वायर जरूरत है स्क्वायर की। एक बात आओ, मेरे पास अगर मेरे पास अगर मैं यहां पे लेके चलूं कि मेरे पास ये क्या है, नाइन का स्क्वायर एंड में वन, नाइन का स्क्वायर एंड में वन। अगर कोई भी डिजिट है, समझो एक्स वन है, ठीक है, इसको अगर मैं पांच से डिवाइड करता हूं हमेशा प्लस वन आएगा, चाहे वो आप ये लगा लो, इक्कीस लगा लो, ग्यारह लगा लो, इकतीस लगा लो, इसका मतलब इसके एंड में वन आएगा, है ना। तो इसके जस्ट पहले वाला नंबर डिवाइड हो रहा होगा पूरा, वन आ गया। यहाँ पे क्या है नाइन सिक्स, छह का स्क्वायर छत्तीस, छह ऐसा नंबर है जिसका कोई रिपीटेशन ही किया, इसका स्क्वायर में रिपीटेशन छह ही आता है। तो इसको भी जब आप करोगे तो यहां से भी कितना आएगा वन, तो आंसर कितना आ गया मेरा ऑप्शन नंबर। ये बहुत शानदार क्वेश्चन था मेरे बच्चों, बहुत शानदार क्वेश्चन। मतलब यहां पे एक लॉजिकली बहुत अच्छे सीक्वेंस में इस क्वेश्चन को बनाया गया था, मजा आ गया क्वेश्चन करके। चलिए <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिए, if the sum of three consecutive numbers is 15, what is the square of the middle number. भाई तीन लगातार कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स हैं, आपको क्या दिया है और सारे के सारे ऑप्शन में भी अपने को स्क्वायर है। देखो जरा, मैंने पहले नंबर माना पी, कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स हैं, नेक्स्ट कितना होगा पी प्लस वन, और नेक्स्ट वाला कितना होगा p plus one plus one. लग तो आसान रहा है बट है नहीं, मतलब p plus p plus one plus p plus two is equal to कितना फिफ्टीन, तो ये कितना आ गया three p plus three is equal to पंद्रह, three p is equal to twelve, p कितना आ गया <coughs> फोर, पी फोर आ गया। अगर फोर आ गया तो भाई ये कितना है चार प्लस एक पाँच, पाँच का स्क्वायर कितना होता है ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी फाइव। तो जिस क्वेश्चन में देर नहीं लगने पर लगाएंगे भी नहीं, ठीक है। <coughs> हाँ भाई ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> क्या दिया है यूनिट डिजिट। अब नंबर सिस्टम का जब ये क्वेश्चन आएगा तो ध्यान दो, देखो मेरी बात सुनो, अगर मैं सेवन रेस पर वन लिखूं तो कितना आएगा सेवन। विद लॉजिक बता रहा हूं, विद कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, तो ध्यान रखिएगा। सात का स्क्वायर कितना आ गया फोर्टी नाइन, सात का cube three forty three, seven raise पर फोर कितना है टू फोर जीरो वन। तो ये चार वैल्यूज आ गई मेरे पास। अगर मैं सेवन रेस पर फाइव करता हूं देखो, तब इसको सात से मल्टीप्लाई करके तो एंड में सात आएगा। क्लियर? इसका मतलब यहां पे मुझे क्या चेक करनी पड़ती है, Cyclicity of seven is equal to कितना, फोर। आज इस क्वेश्चन के माध्यम से abhimanu IAS के प्लेटफॉर्म पे एक क्वेश्चन आपका तैयार करवा रहा हूं जो आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो भाई ये कितना हो गया, seven, cyclicity of seven four. अब आपने क्या करना होता है, जो इसका पावर होती है ना, पावर, पावर को डिवाइड करो इसकी साइक्लिसिटी से, यानी पावर कितनी है, एक सौ पाँच डिवाइडेड बाय चार, कितना बचा, प्लस वन बचा। अब इसको ले जाओ सेवन रेस्ट पर वन, कितना आ गया मेरा सेवन, बहुत अच्छा आंसर है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। <clears throat> जल्दी से इसे नोट कर लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अच्छा क्वेश्चन था भाई, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। चलो, <coughs> what will be the unit digit of multiplication. देखो नंबर क्या दिया है, टू वन सेवन की पावर कितनी, four one three multiply eight one nine की पावर कितना, five forty seven multiply four one four की पावर कितना, six twenty four multiply three forty two की पावर कितना। अब मुझे इसका यूनिट डिजिट बताना है। क्लियर? कैसे करेंगे भाई? देखो इसकी, इस क्वेश्चन को करने के लिए ना आपको क्या पता करनी पड़ेगी भाई, साइक्लिसिटी। साइक्लिसिटी पता होनी चाहिए आपको ईच एंड एवरी नंबर की। देखो सात की साइक्लिसिटी कितनी हुई, चार अभी पता किया, तो इसकी पावर को जरा चार से डिवाइड करो, यानी चार सौ तेरह डिवाइडेड बाय सात, रिमाइंडर कितना बचा वन, यानी यहाँ कितना आएगा सेवन रेस्ट पावर वन, वो कितना आ गया सेवन मल्टीप्लाई। देखो नाइन का बड़ा इंटरेस्टिंग इफेक्ट है, नाइन की पावर वन कितना होता है बेटा नाइन, नाइन का स्क्वायर कितना होता है एटी वन, नाइन का क्यूब कितना होता है आपके पास सेवन ट्वेंटी नाइन, और नाइन पर फोर कितना होता है सिक्स फाइव पैंसठ इकसठ। क्लियर? इसका मतलब हर दो बार छोड़ के मेरे पास क्या है आपके पास, या कि अगर नाइन की पावर मेरे पास ऑड है तो मेरे पास एंड में नाइन आएगा, अगर नाइन की पावर इवन है तो मेरे पास क्या आएगा, वन आएगा। अब यहां पे नाइन की पावर देखो, नाइन की पावर कितनी है, ऑड है, तो यहाँ पे कितना आएगा भाई, नाइन आएगा, मतलब सेवन इंटू नाइन। क्लियर। <coughs> फिर चलो अब चार की बारी में देखो क्या है, अगर यहाँ लिख देता हूँ फिर मिटा दूंगा। चार एकम कितना होता है भाई, मतलब चार की पावर एक चार, चार की पावर दो कितना होता है सोलह, <coughs> चार की पावर तीन कितना होता है आपके पास चौंसठ, चार की पावर चार कितना होता है टू फिफ्टी सिक्स। यानी चार की जब पावर ई ऑड है तो आएगा चार, इवन है तो कितना आएगा आपके पास छः। क्लियर। अब देखो यहाँ पे चार की पावर कितनी है, यहाँ चार की पावर क्या है इवन, तो कितना आएगा मेरे पास छः, यानी कितना आएगा छः। चलो इसको मैं थोड़ा सा मिटा दूं, होपफुली ये होपफुली उम्मीद करता हूँ आपने लिख लिया होगा और अच्छे से समझ भी आ गया होगा आपको। <coughs> चलिए देखो लास्ट क्या बचा <coughs> टू। चलो भाई टू का देख लेते हैं जरा। टू रेस पर वन कितना होता है टू, टू के स्क्वायर कितना होता है चार, टू का क्यूब कितना होता है आठ, टू रेस पर फोर कितना होता है सोलह, टू के फाइव कितना होता है बत्तीस। यानी इस केस में भी साइक्लिसिटी चार होगी। अब डिवाइड करो, अब देखो जरा आठ सौ बारह डिवाइडेड बाय चार, रिमाइंडर कितना आ गया जीरो। अगर इस केस में रिमाइंडर जीरो है तब क्या करेंगे, समथिंग पास जीरो वन होता है, नहीं जी, आपने क्या करना है टू रेस पर फोर और टू रेस पर जीरो बराबर होंगे, ध्यान रखिएगा। तो इस केस में क्या आएगा इंटू ऑफ छः। तो भाई इसको करना है मुझे मल्टीप्लाई। देखो नौ सत्ते तिरसठ, सिक्सटी थ्री इंटू ऑफ छः गुना छः छत्तीस, एंड में क्या बचा छः थी अठारह, यानी क्या आएगा <coughs> एंड में आएगा आठ। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है इस क्वेश्चन का आंसर। तो लॉजिकल तरीके से किए गए क्वेश्चन कभी गलत नहीं होते, बट आपको कॉन्सेप्ट वाइज स्ट्रॉन्ग रहना पड़ेगा, आपको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा इसका। मैंने कोशिश की है कि इस क्वेश्चन में समझ आए, बिकॉज अगर मैं डायरेक्टली बता देता कि आप तक कई बच्चों ने नहीं किया तो बेटा नहीं भी समझ आता। क्लियर। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <coughs> चलिए जी, there is a number consisting of two digit, मतलब भाई कोई दो डिजिट का अपने पास नंबर दिया हुआ क्वेश्चन के accordingly. The digit in the unit place is twice then in the tenth place. अच्छा, if two be subtracted from the sum of the digits the difference is equal to one by six of the number. The number is. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कैसे करेंगे one six of the number. चलिए ट्राई कीजिए फटाफट, दस सेकंड दे रहा हूं आपको मैं।
करिए फटाफट। देखो उसने क्या बोला, मैंने बोला कि अपने पास एक्स वाई करके कोई नंबर है, ठीक है। उसने एक बात और बोली, the unit place is twice the tenth place. इसका मतलब अगर ये एक है तो दो होगा। सिंपल सिंपल रखो क्वेश्चन को कि अगर x मेरे पास p है तो y मेरे पास क्या होगा, टू पी। बिल्कुल सिंपल रखो क्वेश्चन को, कोई ज्यादा सोचना नहीं है, जितना क्वेश्चन ने बोला है उतना ही क्वेश्चन को मुझे सोचना है। क्लियर। नेक्स्ट क्या कह रहा है वो भाई, there is a number, consider two digit number, the digit in the tenth place, sorry unit place is twice that in the tenth place, and if two is subtracted from sum of the digits. भाई सम ऑफ द डिजिट का मतलब क्या है, मतलब सम ऑफ द डिजिट का मतलब क्या है, मैं कहता हूं two P, sum of the digit कितना है, पी प्लस टू पी। इसमें से क्या किया जाए, if two be subtracted from sum of the digits is equal to one by six of one by six of number, मतलब टेन एक्स प्लस वाई। इसकी रिप्रेजेंटेशन कैसे होगी बेटा, टेन एक्स प्लस वाई। ये बताओ, ये चीज समझ आई? क्योंकि इसी को मुझे अब सॉल्व करना है, ये सॉल्व हो गया तो मेरा आंसर आ जाएगा, यानी कितना, three P minus of two is equal to एक बटा छः, एक्स कितना है मेरा ten into P plus of कितना, वाई कितना two P. According to question three P minus of two is equal to one by six of कितना आ गया मेरे पास, ट्वेल्व पी। तो बेटा काट दीजिए, कितना आ गया टू पी, तो ये कितना आ गया three P minus of two P बराबर टू। क्लियर। तो पी यहाँ से कितना आ गया टू, अगर पी टू आ गया तो वाई कितना था मेरे पास चार, और ये कितना था दो, तो मेरे पास क्या उत्तर आ गया ऑप्शन नंबर सी चौबीस is the correct answer of this brilliant question. Clear. तो ऐसे क्वेश्चन जब तक करेंगे नहीं तब तक फिर आगे बढ़ने का चांस बहुत कम है। क्लियर। चलिए नोट कीजिए, फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। <coughs> चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन सुपर इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, super important question. How will you do this question? <coughs> क्या दिए, the third and seventh term of an arithmetic progression यानी एपी, इसको आप शॉर्ट में कैसे बोलते हैं एपी, ठीक है जी, are minus nine and eleven, ये कितने माइनस नौ और कितने eleven respectively. What is the fifteenth term? देखो अगर मैं एनथ टर्म ऑफ एपी की बात करूं, of AP वो कितनी होती है, A plus N minus one into D, ठीक है। जब एन में रहते हो नंबर ऑफ टर्म्स। अब यहाँ पे क्या दिया भाई, थर्ड टर्म यानी एन is equal to कितना है, एन is equal to कितना है, थ्री है। So A plus three minus one into D कितना आ गया मेरे पास, माइनस नाइन। या आप क्या कह सकते हो, ए प्लस टू डी बराबर कितना, माइनस नौ आ गया। ये आ गई बेटा अपनी इक्वेशन नंबर एक, क्लियर। सेकंड इक्वेशन में क्या बोल रहा है, and seventh term, third and seventh term, यानी A plus seven minus one into D is equal to कितना, eleven. So A plus of six D बराबर कितना, ग्यारह। ये इक्वेशन नंबर टू। मुझे सिर्फ इन इक्वेशन से ए और डी की वैल्यू पता करनी है, बिकॉज आपको पता क्या निकालना है। देखो अगर थर्ड टर्म थी तो A plus two D, seven term थी तो ए प्लस सिक्स डी। अब कौन सी टर्म निकालनी है मेरे को, फिफ्टींथ, तो ए प्लस क्या निकालना है मुझे, फोर्टींथ डी। ये क्या होगी, फिफ्टींथ टर्म। क्लियर, इजी था ये क्वेश्चन, बिल्कुल इजी था ये। तो A plus six D, A plus of six D is equal to कितना, इलेवन। तो इसको जरा कैंसिल आउट करो, minus four D is equal to minus of twenty. So D कितना आ गया आपके पास, पाँच। तो यहाँ पुट कर दो जरा, A plus two D is equal to minus nine, so A plus two into five is equal to minus nine. तो A plus ten is equal to minus nine, तो ए कितना आ गया मेरे पास, माइनस नाइनटीन। यानी पहली टर्म जो थी मेरी माइनस उन्नीस से शुरू हुआ होगा एक कारवां, ठीक है। तो ए बराबर कितना आ गया आपके पास, उन्नीस। अब मुझे क्या दिया क्वेश्चन में, ए प्लस फोर्टीन डी निकालना है। सो ए प्लस फोर्टीन डी मतलब minus nineteen plus fourteen into of मेरे पास क्या है, थर्टी पाँच माइनस नाइनटीन प्लस सेवेंटी कितना हो गया मेरे पास, fifty one. Option number C is the correct answer. Clear. तो that was very easy question, but अगर आपको लॉजिकल आता है, आपको कॉन्सेप्ट पता है इस क्वेश्चन का, तब आप इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हो, वरना दिक्कत हो सकती है बेटा आपको। क्लियर। चलिए <coughs> चलिए जी, another important question, sum of four consecutive even number is greater than three consecutive odd number by 81. If the sum of least odd and even number अच्छा is 59, then find the sum of largest odd and even number. करिए प्लीज इस क्वेश्चन को जरा, let us try this question. कैसे करेंगे? <coughs> देखो मैंने माना जो इवन नंबर की सीरीज है ना वो ये है, x x प्लस टू कितने हैं भाई, four consecutive even numbers. Next कितना आ गया, एक्स प्लस सिक्स और लास्ट क्या आ गया, एक्स प्लस एट, ठीक है। थ्री कॉन्सिक्यूटिव ऑड नंबर, मैंने माना ऑड की सीरीज क्या है, पहला वाई हो गया, वाई प्लस टू हो गया और वाई प्लस फोर हो गया, ठीक है। Three consecutive odd number by eighty one, sum of four consecutive, मतलब ये वाला सम और ये वाला सम, मतलब इसका सम करो जरा, एक दो तीन चार, फोर एक्स प्लस आठ छः चौदह और दो सोलह, ठीक है बेटा। नेक्स्ट कितना आ गया, y two y three y, three y plus six, यानी four x plus sixteen minus of three y plus six बराबर कितना है आपके पास, एटी वन। तो ये कितना हो गया, four x plus sixteen minus three y minus six is equal to eighty one, four x minus three y is equal to eighty one minus of ten, यानी कितना सेवेंटी वन। कुछ ऐसी इक्वेशन आ रही है अपने पास। एक मिनट, दो, सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी एक मिनट एक मिनट कैलकुलेशन मिस्टेक हुई शायद, यहाँ पे दो या चार आएगा, यहाँ पे थोड़ी गड़बड़ हुई है, नहीं चलो तो ठीक है, यहाँ गड़बड़ होगी थोड़ी सी, चलो इसको देख लेते हैं एक बार। चलिए जी, तो ये कितना होगा, एक्स प्लस फोर और एक्स प्लस सिक्स, तो छः चार दस तो बारह, तो यहाँ पे क्या आएगा बारह, यानी four x plus twelve minus three y minus six is equal to कितना एट्टी वन, तो four x minus three y is equal to eighty one minus six कितना आ गया सेवेंटी फाइव। चलो जी, पहले इक्वेशन तो अपनी होगी रेडी, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, if the sum of the least odd and even number is fifty nine, मतलब क्या हुआ, लीस्ट ऑड एंड लीस्ट मतलब क्या हो गया, एक्स माइनस वाई, सिंपल। देखो जी पहले इक्वेशन क्या है मेरे पास, पहले इक्वेशन बनी मेरे पास four x minus three y is equal to कितना सेवेंटी फाइव। वो कह रहा है भाई least odd and even number, least odd कितना है मेरे पास, मतलब वाई माइनस एक्स बोल रहा है वो, if the sum of least odd मतलब एक्स प्लस वाई कर लो is equal to कितना फिफ्टी नाइन, तो बेटा इसे चार से मल्टीप्लाई कर दो, चार एक्स चार y fifty nine into four, ये कितना हो गया छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस में से चार घटा दो कितना होगा दो सौ छत्तीस, करो जरा माइनस, माइनस कीजिए, minus seven y is equal to, ये कितना हो गया देखो मेरे पास, अगर two thirty six minus of seventy five करना हो भाई, एक तेईस में से सात गया कितना हो गया वन सिक्सटी वन, तो कितना गया वन सिक्सटी वन माइनस का तो वाई कितना आ गया यहाँ से ट्वेंटी थ्री। अगर वाई मेरा ट्वेंटी थ्री आ गया तो वो कर लो कैलकुलेट। मुझसे पूछ कर रहा है find the sum of largest odd and even number, तो भाई जरा इसको कैलकुलेशन कहाँ करें हम। अच्छा four x minus three into of twenty three is equal to seventy five, तो ये कितना आ गया four x is equal to seventy five plus कितना हो गया सिक्सटी नाइन, सत्तर one forty four, four x is equal to one forty four, x कितना आ गया आपके पास थर्टी सिक्स। तो पूछ क्या रहा है आपसे वो, अब आपसे पूछ क्या रहा है वो, sum of largest odd, largest odd कितना है y plus four and even numbers यानी x प्लस सिक्स, यानी x plus y plus ten. X कितना है बेटा, x है अपने पास छत्तीस, y कितना है ट्वेंटी थ्री प्लस टेन कितना हो गया तीन दो पाँच, fifty nine plus ten is how much, option number sixty nine. Clear. तो ये थे भाई नंबर सिस्टम के जबरदस्त क्वेश्चन जो बहुत मतलब अलग लेवल के थे। चाहे मैं इस क्वेश्चन की बात करूं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन, देखो देखने में बड़ा आसान सा क्वेश्चन लग रहा है, है ना, देखने में लग रहा है कि हाँ बस लिखा और होगा, बट कैलकुलेशन थी इसमें। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं देखो, और जो मुझे पर्सनली पसंद आया था ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, बिकॉज कर तो लेते बट एपी जीपी पे किसी का ध्यान नहीं जाता। Basically arithmetic progression, geometric progression की बहुत रेयर है कि आपको आएंगे, बट एपी के क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। तो एन एन टर्म का फॉर्मूला याद रखना है आपने, बेसिकली सम का फॉर्मूला याद रखना है, और तीन चार चीजें और है जो एपी में आप पढ़ सकते हो। क्लियर, ठीक है। ये भी काफी अच्छे लेवल का क्वेश्चन था, मतलब सारे क्वेश्चन। और ये वाला जो क्वेश्चन था ना सबसे पहला, ये मास्टर क्लास क्वेश्चन था, बिकॉज ये आपका HCS 2022 का क्वेश्चन था। क्लियर, तो ये आपके पेपर में आया हुआ है, इस तरह क्वेश्चन आएंगे दोबारा, ध्यान रखिएगा। क्लियर, फिर मैं आपको एक बार बता दूं बेटा कि भाई अभ्यास तो यहाँ चल ही रहा है, बट अगर आप अभी भी HCS की preparation के बारे में सोच रहे हैं और आपको अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, तो भैया नंबर वन प्लेटफॉर्म यही है, क्योंकि यहाँ पे 41 सिलेक्शंस, 41 प्लस सिलेक्शन 2021 में और 27 प्लस सिलेक्शन थी आपके 2022 में। आपका लाइव बैच चल रहा है ओनली ऑन 35,000 का है, आपकी जो वैलिडिटी है 75 डेज की है टिल एग्जाम। क्लियर, क्या क्या इंक्लूड है इसमें, आप ऑफलाइन क्लासेस ले सकते हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी, इसमें सीसेट क्लासेस आपको मिल रही है, पीडीएफ नोट्स आपको मिल रहे हैं, मेंटरशिप और टेस्ट सीरीज भी इसमें इंक्लूडेड है। क्लियर, तो प्लीज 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 इस लेक्चर को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए, और जुड़े रहिए abhimanu IAS के साथ अपने सुनहरे भविष्य के लिए। Thank you.